So now Jio financial services limited, आप देखिए तीन सौ अट्ठाईस रुपये नब्बे पैसे का प्राइस, और हम बात कर रहे हैं क्या jio financial services पाँच साल में ये स्टॉक आपको 329 से थाउजेंड रुपए देखने को मिलेगा। Hi, this is Dev and watching Traders Diary, और आज हम बात करने वाले हैं जियो फाइनेंशियल के फ्यूचर के बारे में कि पाँच साल, अगले पाँच साल में जियो फाइनेंशियल का शेयर कितना गुना बढ़ सकता है, उसका रीजन क्या है, जो बिजनेसेस ये स्टैंड कर रहे हैं वो कहां तक के ग्रो हो सकते हैं, इन सब पर हम बात करते हैं। तो अभी अगर आप देखें तो jio financial services की जो मोटी-मोटी जो वैल्यूएशन है वो अभी सिर्फ और सिर्फ रिलायंस की स्टेक की वजह से है, जैसे कि आप देख सकते हैं, और ये आगे भी जारी रहने वाली है। तो अभी यहाँ पर सबसे बड़ा बेनिफिट जो है ना वो आपको देखने को मिलेगा रिलायंस से इस वक्त और एक लंबे टाइम तक, जब तक यहाँ पर जो है बिजनेसेस जो है वो ग्रो करेंगे, जो कि ये शुरुआत कर रहे हैं। स्टॉक के ब्रोकिंग की बात करें या वगैरह वगैरह, आप जितना भी यहाँ पर जो है फाइनेंशियल में बिजनेसेस देखेंगे ये हर जगह अपना पैर रखने की कोशिश करेंगे, वहां पर पहुंचने की कोशिश करेंगे। ऐसे में ये स्टॉक आपको जो तीन सौ अट्ठाईस रुपए का है वो नियर टर्म में आपको अप एंड डाउन काफी दिखा सकता है, बट अगर आप लॉन्ग टर्म की बात करें, एक नजरिया रखें पांच साल का या उससे आगे का, तो ये आपको ये काफी ज्यादा बेनिफिट देता हुआ नजर आ सकता है। तो सबसे पहले हम रिलायंस इंडस्ट्रीज के ऊपर बात करते हैं, क्योंकि अभी अगर हम जो वैल्यू देख रहे हैं jio financial services की, वो सिर्फ और सिर्फ है रिलायंस इंडस्ट्रीज की बदौलत। सिंपल सी बात है, बिजनेसेस तो बात की बात है, बट अभी हम बात करेंगे इसकी। तो अभी यहाँ पर तीन हज़ार के अराउंड आपको देखने को मिल रहा है प्राइस, और जियो फाइनेंशियल के अंदर सबसे बिगेस्ट बेनिफिशियरी जो शेयर होल्डर्स के लिए वो है रिलायंस इंडस्ट्रीज। कैसे? क्योंकि अगर आप देखें तो आगे चलकर बहुत कुछ होना है रिलायंस इंडस्ट्रीज में, और वैल्यू अनलॉकिंग की बात, सिंपल सी बात है। ऐसे में अगर आप देखें तो अभी जो टारगेट आ रहे हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज के वो आ रहे हैं फोर थाउजेंड के। अगर ये रिलायंस इंडस्ट्रीज फोर थाउजेंड के अराउंड यहाँ पर जो है स्टॉक पहुंचता है तो जियो फाइनेंशियल के लिए बहुत बड़ा बेनिफिशियरी होगा, because इनकी जो वैल्यू है वो और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी। जो वैल्यू अभी आपको एक लाख बीस हज़ार करोड़ की नज़र आ रही है वो बढ़कर एक लाख अस्सी हजार करोड़ की हो जाएगी। और यहां पर अगर आप देखेंगे तो प्रीमियम पर jio financial services को रखा जा रहा है। जैसा कि हम जानते हैं कि होल्डिंग कंपनी जो है वो डिस्काउंट पर वर्क करती है, बट हमारे सामने ये सारी चीज़ें नज़र नहीं आ रही है, प्रीमियम पर रखा जा रहा है। रिलायंस इंडस्ट्रीज की जो वैल्यू है वो एक अलग है, बट यहाँ पर देखिए कि मार्केट जो है वो जियो फाइनेंशियल का जो स्टॉक है वो देखिए किस जगह पर है, किस प्रीमियम पर यहाँ पर काम कर रहा है। तो आगे भी अगर ऐसे ही काम करता है तो अराउंड आपका यहाँ पर जो है साढ़े चार सौ रुपये तो यूं ही हो गया, फोर फिफ्टी का प्राइस तो आपका यूं ही हो गया अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज का स्टॉक फोर थाउजेंड हिट करता है।
तो आगे काफ़ी कुछ होना है। वैल्यू अनलॉकिंग अगर हो गई तो बहुत बड़ी बेनिफिशियरी यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलेगा। दूसरी बात करते हैं अब इनकी बिजनेस की। ये एएमसी के अंदर आ रहे हैं, इंश्योरेंस ब्रोकिंग के अंदर आ रहे हैं, और आप जानते हैं लोन लेंडिंग का काम जो है वो स्टार्ट होना है jio financial services का। बाकी पेटीएम बैंक या इस तरीके के जो बिजनेस है वो बात की बात है, लेकिन जितने भी यहाँ पर फाइनेंशियल के अंदर जितने भी बिजनेस आते हैं आपको सब कुछ स्टार्ट होते हुए दिखेगा। अगर असेट मैनेजमेंट कंपनी की हम बात करें तो बात कर रहे हैं कि जियो के आने से आएगा डिस्ट्रप्शन। ये जहां भी जाएंगे वहां पर डिस्ट्रप्शन लेकर आएंगे, वहां तोड़ मरोड़ के रख देंगे कंपनियों को और वहां पर अपनी जगह बनाएंगे। सिंपल सा लॉजिक है, ये मान के चल रहे हैं निवेशक, मार्केट भी यही मान के चल रहा है। अब ये आगे होगा या नहीं होगा, लेकिन अगर डिस्ट्रप्शन ये असेट मैनेजमेंट कंपनी के अंदर करते हैं तो फिर क्या होगा, इस फील्ड में क्या होगा? अगर ये टॉप पर आते तो मान के चलिएगा कि जो एएमसी का इनका जो बिजनेस है, मैं अगले पांच साल की बात कर रहा हूं, पांच साल या उससे थोड़ा सा आप ज्यादा बढ़ लीजिए। डिस्ट्रप्शन का मतलब यही है कि उस सेक्टर के अंदर एंटर कर कर उस सेक्टर को तोड़ देना, जिस तरीके से जियो ने करके दिखाया है टेलीकॉम में। ऐसे ही यहाँ पर असेट मैनेजमेंट के अंदर अगर ऐसा ही हुआ तो बहुत लंबा वक्त तो नहीं लगेगा। आप आए, आपने डिस्टर्ब किया मार्केट को, आपने वहां पर जगह बना ली, ग्रोथ हाई ग्रोथ पर आप ट्रेड कर रहे हैं, सिंपल सी बात है। तो पांच सात साल तो एक, एक छोटा वक्त है। अगर ये डिस्ट्रप्शन नहीं ला पाए तो ये पांच सात साल तो भूल जाइए, जगह बनाने में लंबा वक्त लग जाएगा जियो फाइनेंशियल को। तो अगर ये डिस्ट्रप्शन लेकर आए तो यहाँ पर पांच साल सात में, पांच सात साल में यहाँ पर होना क्या है, जो H D F C A M C आपको टॉप दिख रही है, ये टॉप पर आ जाएंगे। इस हिसाब से आप मार्केट वैल्यू अगर आंकेंगे अराउंड आप देख लीजिएगा, इनको प्रीमियम मिल ही जाएगा। एक लाख करोड़ से एक लाख पचास हजार करोड़ के अराउंड यहाँ पर जो है ये मार्केट कैप अचीव कर लेगा इनका बिजनेस। सिंपल सी बात है। इतना करना क्या कोई छोटी बात है, बड़ी बात है, बट इनके लिए आसान बात हो जाएगी। उसमें ब्लैक रॉक भी है अभी, तो वो एक है, क्या होगा क्या नहीं होगा वो तो बात की बात है, लेकिन जो शेयर होल्डर्स मान के चलें डिस्ट्रप्शन पांच से सात साल में आपको इतना दिख जाएगा अगर ये डिस्टर्ब करते हैं मार्केट को। वहीं अगर आप देखेंगे इंश्योरेंस, इंश्योरेंस एक बहुत बड़ी चीज है मेरे ख्याल से। यहाँ पर जो है अगर आप देख रहे हैं एलआईसी जहाँ पर टॉप दिख रही है वो हमेशा आपको टॉप ही देखने को मिलेगी, क्योंकि एलआईसी कोई छोटी मोटी नहीं है। एलआईसी आप कह सकते हैं कि दस हाथियों को मिलाकर एक अकेला, ये आप कह सकते हैं। और इसको यहाँ पर रगड़ पाना ना काफी मुश्किल है, मुश्किल ही नहीं नामुमकिन जैसा है एलआईसी को बीट कर पाना। बट अगर आप देखें कि यहाँ पर जो आपको एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस है या L I H D F C life insurance, अगर यहाँ पर, यहाँ पर लाइफ इंश्योरेंस के अंदर, ये इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर अगर डिस्ट्रप्शन लाते हैं तो पाँच सात साल में आप इनकी वैल्यू क्या आंकेंगे, कितना ये अचीव कर सकते हैं। मैं डिस्ट्रप्शन की बात कर रहा हूं, ध्यान रखिएगा। अगर ये आकर एंटर कर कर तोड़ते हैं बाजार को। कंपनियां यहाँ पर जो है समझ नहीं पाती कि करें क्या। ऐसे में ये हाई ग्रोथ सिंपल सी बातें कर रहे होंगे। तो ऐसे में यहाँ पर आप क्या आंकेंगे वैल्यूएशन, कम से कम आप यहाँ पर जो है मान के रख लीजिए डेढ़ लाख करोड़ तो भैया कहीं नहीं गए। अब ये मजाक की बात लग रही होगी, लेकिन जरा सोच के देखिएगा इन पॉइंट्स पर। अभी ना न्यूट्रल रहिएगा jio financial को लेके, अचानक से एक्साइटमेंट ना हो जाए, क्योंकि ये जो मार्केट कैप की हम बात कर रहे हैं ना, इनको पा पाना आसान नहीं है। इन्होंने कुछ तो हासिल किया होगा इतने दिनों में। कहां पर है इनकी नेट सेल, वो नेट सेल लानी पड़ेगी। कहां पर है इनकी प्रॉफिटेबिलिटी, वो प्रॉफिटेबिलिटी लानी पड़ेगी, तब जाकर यहां पर जो है इतना अचीव करेंगे। और वो तभी कम वक्त में हो सकता है कि अगर आप अंदर एंटर करें मार्केट के अंदर और उस मार्केट को तोड़ दें, उसी की हम बात कर रहे हैं। और तीसरा सबसे बड़ा यहाँ पर एनबीएफसी। आप जानते हैं jio financial services को एनबीएफसी का लाइसेंस भी मिल चुका है और लेंडिंग का काम जो है वो स्टार्ट करने हैं। सिंपल सी बात है। यहाँ पर इनका जो सबसे बड़ा टारगेट है वो है बजाज फाइनेंस लिमिटेड। कैसे भी कर कर बजाज फाइनेंस को तोड़ मरोड़ कर अपने आप को हायर साइड लाना है। सिंपल सी बात है, सिंपल लॉजिक है, इसमें कोई घुमाने फिराने वाली बात नहीं है। यहाँ पर अगर आप बात करें तो बजाज फाइनेंस बनने के लिए इनके पास बहुत कुछ है। इंडिया के अंदर मार्केट बहुत साइज है और उसको कवर करने के लिए कंपनियां बहुत कम है, तो जियो एक बड़ी कंपनी बन सकती है इस मायने में। पैसे बहुत हैं, सिंपल सी बात है, लैंडिंग अच्छे से कर सकते हैं और जो कंज्यूमर बेस है वो भी आप जानते हैं रिलायंस रिटेल, रिटेल से जो है वो निकाल सकते हैं, डेटा है, सब कुछ है, तो ये एक अच्छा वर्क कर सकता है। हालांकि बीट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, क्योंकि बजाज फाइनेंस कोई छोटा मोटा प्लेयर नहीं है, वो भी एक बहुत बड़े प्लेयर है। सिंपल सी बात है, पैसे से ही हर चीज़ नहीं हो जाती है, बहुत कुछ चाहिए होता है। तो jio financial भी अपनी जगह बना ले। अगर ये पाँच साल, पाँच से सात साल में अगर कुछ डिस्ट्रप्शन ला पाए इसे मार्केट के अंदर, तो आप समझिएगा कि ये लीड हासिल कर लेंगे। ऐसे में जो बजाज फाइनेंस को वैल्यू मिल रही है, अगर इतनी नहीं तो इससे कम भी नहीं, आप ये मान के चल सकते हैं कि मैं कहता हूं सात साल नहीं दस साल, लेकिन दस साल तक कितना मार्केट कैप बढ़ जाएगा। तो वो अगर आप देखें कि डिस्ट्रप्शन अगर ये ले आए और इनकी डिस्ट्रप्शन से इतना ह्यूज इंपैक्ट पड़ता है कि ये अपने आप को कैसे भी करके हाईएस्ट निकल जाते हैं। पाँच सात साल एक लंबा वक्त भी है, कोई छोटा मोटा वक्त भी नहीं है, ये भी हमें मानना चाहिए। तो वो अगर यहाँ पर ऐसा करते हैं, अगर ऐसा वाकई में रहता है, सो दैट कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं आप देखेंगे इनकी भी वैल्यू बनेगी। अब यहाँ पर क्या वैल्यू आंकोगे, ये तो बहुत ज़्यादा निकल जाएगी। अभी अगर आप देखेंगे तो अराउंड आप बजाज फाइनेंस का जो मार्केट कैप है चार लाख नाइन थाउजेंड करोड़ के अराउंड है। आप समझ सकते हैं कि अगर यहाँ पर तीन लाख करोड़ का भी अगर आपको एक वैल्यू मिल गई आगे चलकर, तब भी आपका स्टॉक जो है वो कहाँ पर पहुँच जाएगा। So that Jio financial services का अगर आप आकलन करेंगे कुछ ऐसा है, अगर ये मार्केट को तोड़ सकते हैं तो, नहीं तोड़ पाए तो वो एक लंबा वक्त लगेगा, बट उसके अंदर आपको जो है पोटेंशियल काफी दिखेगा बिकॉज ऑफ यहाँ पर जो है रिलायंस की स्टेक, वो आपके लिए बिग बेनिफिशियरी रहेगी। तो वो तो आपका बिग बेनिफिशियरी है ही आपके लिए, बट आपका अगर ये बिजनेस भी कुछ डिस्ट्रप्शन ला पाए, इनके शुरुआती दौर पर ये लेकर आए और मार्केट में अपनी जगह बना ली, ये हिट हो गए, तो समझ लीजिएगा कि ये स्टॉक फिर शायद रुकेगा नहीं। तो jio financial services ना इस वक्त ब्लैक कोबरा जैसा नज़र आ रहा है सच्ची में। अगर आप देखें करने को बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन बात वही है कि आप कोई छोटे मोटे प्लेयर से किल्ली डंडा नहीं खेलने जा रहे हैं, ये सबसे बड़ी बात है। हम बात कुछ भी कर लें कि फ्यूचर ये रहेगा, हो सकता है कि अगर ये नहीं कर पाए जो हम समझ रहे हैं, अगर ये नहीं हुआ तब क्या होगा, बिल्कुल अपोजिट इसका, बिल्कुल अपोजिट, आपको वो वैल्यू क्रिएशन नहीं मिलेगी इसके अंदर, सिंपल सी बात है। तो jio financial services का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अराउंड यहाँ पर आप कैलकुलेट करो, कैलकुलेट करने पर आपका जो इंश्योरेंस का है वो आपको डेढ़ के अराउंड पहुँच जाएगा, क्योंकि आप ध्यान रखिएगा इंश्योरेंस और ये ना मतलब बड़ी जगह नहीं है, बहुत बड़ी जगह नहीं है। यहाँ पर आप कैप्चर तो करेंगे लेकिन शायद उतना उछाल ना मिले, बट पाँच सात साल बहुत होते हैं, अगर यहाँ पर हो जाता है तो वाकई में ये कुछ कर सकते हैं, देखते हैं यहाँ पर करेंगे या नहीं करेंगे। बट इंश्योरेंस का है आपका, एएमसी का है, एएमसी का भी अगर आपका डेढ़ लाख की वैल्यू मिल गई पाँच सात साल में, ये डिस्ट्रप्शन ले आए अगर, तो लेंडिंग के अगर आपको तीन लाख करोड़ की वैल्यू मिल गई तब क्या होगा, जोड़ जाड़ कर आपका यहाँ पर जो है मार्केट कैप जो है छह लाख करोड़ का है। अभी आपका जो मार्केट कैप है वो कितने लाख करोड़ का है इस प्राइस पर, three forty, three twenty nine, three twenty eight के अराउंड चल रहा है, दो लाख करोड़ का मार्केट कैप है। यहां से आप इस प्राइस को तीन गुना अगर आप कर देंगे तब जाकर ये मार्केट कैप बनेगा, विदाउट आपकी जो वैल्यू है रिलायंस की उसके बिना, तब जाकर मैं प्राइसिंग की बात कर रहा हूं, वो प्राइस आना बाकी है अगर ये डिस्ट्रप्शन मार्केट के अंदर वाकई में लेकर आ पाए। और बाकी अगर रिलायंस का अगर यहाँ पर जो है रिलायंस ही रिलायंस अपनी वैल्यू रख देता है तो यहाँ पर आप ये समझिएगा कि चार हजार रुपये रिलायंस के जाने पर पॉसिबल है ये स्टॉक, क्योंकि वैल्यू बढ़ेगी तो आपका ये स्टॉक पॉसिबल है फोर फिफ्टी आपको देखने को मिल जाए। तो यही है। और अगर रिलायंस के अंदर एक बड़ा ह्यूज वैल्यू क्रिएशन हो गया, जैसे कि रिलायंस रिटेल आ गई, आपके डीमर्जर हुआ, कुछ और कंपनियां यहाँ से बाहर निकली, तो आप समझ जाइएगा कि यहाँ पर कितना बड़ा यहाँ पर ह्यूज होना है। जो भी होगा एक बड़ा होगा, तो आपका यहाँ पर जो है कुछ नहीं भी होगा तब भी यहाँ पर जो है वैल्यू बढ़ सकती है।
ये सबसे बड़ी बात है बिकॉज ऑफ रिलायंस। और अगर ये यहाँ पर आ गया तो भाई साहब यहाँ पर वैल्यू कहाँ चली जाएगी, चार साढ़े चार लाख करोड़ की तो मतलब ये रिलायंस ही रिलायंस का यहाँ पर जो है रखेंगे। तो वो यहाँ पर अगर आप सब कुछ जोड़ देंगे ना तो अराउंड टेन लाख करोड़ के अराउंड यहाँ पर मिल जाएगा स्टॉक। पाँच गुने की बात यहाँ पर समझ सकते हैं, पाँच गुना, मैं तो हज़ार की बात कर रहा हूँ, ये तो पंद्रह सौ के अराउंड पहुँच गया। तो वो आप समझिए कि पाँच सात साल में अगर ये डिस्ट्रप्शन ला पाए तब कैसा हाल हो सकता है पाँच सात साल में, ठीक है। ये इतना वैल्यू क्रिएट कर सकता है। तो होने को तो बहुत कुछ हो सकता है, बट सिंपल सी बात है, अगर कुछ भी नहीं हुआ तो फिर क्या होगा। एंड लास्ट यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा, ये लेवल्स तो ये छोटी चीज़ है, छोटी चीज़ है। अभी आपको ना शॉर्ट टर्म में अप एंड डाउन्स देखने को मिलेंगे, ठीक है, बट लॉन्ग टर्म में पैसा तभी बनेगा जब ये कुछ डिस्ट्रप्शन ला पाए। सिंपल सी लॉजिक सी बात है। अभी तो आप प्रीमियम पर चल रहे हैं, वो प्रीमियम मार्केट रखे हुए हैं आपकी वैल्यू पर। सिंपल सी बात है, यहाँ पर अगर आप देखेंगे अस्सी हज़ार करोड़ का मार्केट कैप ज़्यादा वैल्यू है। अगर वो मार्केट आपसे छीनेगा तो गिरावट भी उतनी तेजी से आएगी। अगर ये डिस्ट्रप्शन नहीं ला पाए ना, क्योंकि मार्केट का एक ही सिग्नल है, ये आएंगे तो डिस्ट्रप्शन आएगा। अगर इनके आने से डिस्ट्रप्शन नहीं आता है तब तो कोई बात ही नहीं है, क्योंकि इतना सब अचीव करने में ना, इतना मार्केट कैप अचीव करने में ना लंबा वक्त लगेगा। ये पाँच सात साल की बात कर रहे हैं ना, वो पंद्रह साल में खिंच जाएगा, डबल हो जाएगा टाइम, इतना लंबा वक्त हो जाएगा। सो दैट वो आगे क्या होना है वो फ्यूचरिस्टिक बात है। बस इस पर नजर रखिए कि डिस्ट्रप्शन आ रहा है इनके आने से या नहीं आना है। बातों में कुछ नहीं होता, बातों में तो डिस्ट्रप्शन सब हम लोग लिख देंगे क्या हो गया, लेकिन वास्तव में आ रहा है इस इंडस्ट्री में या नहीं आ रहा है, खलबली हो रही है या नहीं हो रही है, डरे हुए हैं या नहीं है, तो वो यहाँ पर है। तो लॉन्ग टर्म का अगर आप देख रखें तो कुछ ये सिनेरियो हो सकता है, पॉसिबल है, आप समझ गए होंगे। स्टडी कर लो, स्टडी में सब कुछ है, स्टडी के हिसाब से चलिए, अपनी स्टडी खुद करिए, प्रिडिक्शन करिए। हम तो ये बेसिस पर बात कर रहे हैं, ये प्रिडिक्शन की बात कर रहे हैं कि अगर ऐसा हुआ, अब ऐसा नहीं कि हो ही जाएगा, लेकिन अगर ऐसा हुआ तो आपकी वैल्यू क्रिएट हो जाएगी। तो इस हिसाब से ये कोई बाई और सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो खरीदने से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर से ज़रूर बात करिएगा, और नहीं है तो आपके सामने ये पॉइंट्स आप खुद भी अपना जो है एनालाइज कर सकते हैं, आप खुद भी अपना जो है डिसीजन ले सकते हैं किसी भी बारे में। तो आपका कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा, और अति वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।